हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एलेगर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा वैसनमुक्ती तग्य हूँ महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हमार यहां दो हस्पिटल है जिसमें हम मांसिक रुगन तथा वैसनी लोगों को रिष्टारों के साथ में भरती करते है और दुसरा हस्पिटल है जहां मनोरुगन और वैसनी लोगों को बिना रिष्टार भरती करते है और उनका इलाश करते है मेरे पास में काफी डिप्रेशन के पेशेन आते हैं और डिप्रेशन का एक मूल कारण है बहुत ज़्यादा सोचना और छुटी-छुटी बात के उपर बहुत ज़्यादा सोचना हम एक्चुली हमारे में से कुछ लोग एडिक्टिव धिंग खरे और ये डिप्रेशन से कैसे बाहर आना इसके बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इकर टोली ये जो अमेरिका के लेखक थे उन्होंने ये बुक लिखिये पावर अफ नाउ और ये बुक में से मैं आपको कुछ चीज़े बताने वाला हूँ होँ और डिप्रेशन से कैसे बाहर आना इसके बारे में मैं आपको कुछ जान करें देने वाला हूँ हमारे समय काफी लोग जो है न वो सोचते रहते और सोचते रहते काफी उदास हो जाते नर्वस हो जाते हैं और यह जो पार्ट वन है भाग एक इसमें दो भाग है ये वीडियो के तो पार्ट एक पहला वीडियो जो अब यॉसके मारी में मैं मतलब कुछ बताओंगा आपको बताओंगा कि क्या-क्या मतलब ऐसे कारण है कि जो कारण से हम डिप्रेशन में जाते हैं या कुण से thinking से हम depression में जाते रहते हैं पच्चास हजार से साथ हजार thoughts हमको रोज आते हैं जिमात में और वो uncontrolled thoughts है हमारा उसके उपर कोई control नहीं है बार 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 आते रहते हैं कुछ लोग तो उसको addicted है addictive thinker उनको बोल सकते हैं और फिर मतलब ये नजर से हमने देखा तो हम हमारे mind के हमारे mind के हम गुलाम है slaves है actually mind हमारा गुलाम होना चीए हम हमारे mind के गुलाम है क्योंकि हमारे thoughts ये control में है नहीं और ये सोस्ते हमारा mind जो है ये automatic thought machine है ATM है automatic thought machine automatically thoughts सोस्ते रहता है सोस्ते रहता है और मैं जो बोल रहा हूँ या आपको इदी उसकी टेस्स लेना है तो जराए वीडियो रोको और देखो और आखे बंद करके देखो कि आपको कितने विचार कुछ सेकंज में या एक मिनिट में भी आप वीडियो रोक के देखा तो कितने विचार आते आपको मालूम या उनको नीदने आती थी काफी depression के विचार उनको आते थे और उन्होंने मतलब suicide की विचार आते थे और उन्होंने अपने life के बारे में कुछ खोश किया, discovery किया और वो life के बारे में life को अलग नजर से देखना होने चलू किया और वो depression से बाहरा आ गया पिर लोकों के साथ में उन्हें शेर किया बताया लोको और फिर उन्हें ने अपने जो तजरुब है उन्हें जो एक्सपिरिएंसे कीए उसका नाम है Power of Now और इस विजन 2002 में ये बूक उन्हें पब्लिश किया जो बात में बहुत पॉपिलर हो गया 33 भाश्याओं में अलग-अलग वो book publish हुआ और 30 लाख copies उसकी बाद में बेची गई तो उन्हें वो कैसा किया उसके बारे में जो experiences उन्हें बता है वो मैं आपको बता हूँँगा तो idea number one now the important time बहुत सारे लोग अपने अतित में अटके वे भुतकाल में अटके में भुतकाल के विचारों के वो गुलाम है उनको काफी anxieties है worries है उदा सिंता है अतित के बारे में अतित के बारे में वो सोचते रहते हैं अतित के वो गुलाम बन चुके है actually अभी जो वक्त है अभी जो now है अभी जो present है वहीं धिरे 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 पास में जा रहा है तो जो पास्ट है उसके बारे में आप चिंता कर रहे है वो चिंता कब कर रहे है ना अभी और उसके बारे में हम सोचते रहे हैं उसमें लोग अटकेव है फ्यूचर के बारे में लोग सोचते हैं सब्सक्राइब प्रोजेक्ट पूरा करना और उसके बारे में हम चिंता करेंगे मतलब उसकी शुरुआत कीी तो दुरे दुरे वह प्रोजेक दो अब्त में खतम हो जाएंगा और अपनी वरी चिंता एंग्जाइटि खतम मतलब शुरु में थोड़ा सा काम करना करता है बहुत जादा कस्टपरत काम रहा है बहुत जणना काम रही जिने भॉत पड़ा कामा काम नुहां चालू करेंगे शुरूवात नहीं हो रही है तो उसको शृूरू आत करना ज्रूरे बले आप दो मिनिट के लिए पांच मिनिट के लिए शुरूरूआ्ट कर दो एक आपने शुरुवात कर दिया तो आपकी टेंशन कम हो जाएंगी और आपका वो प्रोजेक्ट पुरा होते जाएगा एक चाइनीज प्रावर्ब है कहावत है वो बोल दिये कि a journey of thousand miles has to be completed but we have to start with the first step मतलब 1000 miles का सफर जो है वो पुरा करने के लिए आपको कठिनाईया लगेंगे आपकी दिमाग में टेंशन आएंगा मगर उसकी शुरुवात आपको पहले कदम से करना है और वो पहला कदम डालने की शुरुवात करने पड़ेंगी पहला कदम डालना पड़ेंगा उसकी réviderा की अपने अभी करना है अपना पूरा फोकस अपना पूरा ख्याल जो है वह अभी के वक्त के उपर नाव के ऊपर अपने कूँय देने का है तो ये उनकी उन्होंने बताया कि वहली idea है अब idea nobl2 वो है कि you are not your mind you are not your ego और you are not your identity आप आपक आडेंटिटी नही है मतलब आप जो है वो आप कैसे थे आप बच्पन में एकडम पूरे आप थे मतलब आपकी पूरी आत्म अभीविक्ति थी आप कैसा भी रहते थे कोई आपको चिंता नहीं थी बच्पन में जैसा लाइफ जीना था वैसे जी रहे थे लाइफ और बात में आपके उपर अलग- सोशल लाइफ के समस्कार हो गए मामा आपने समस्कार किये आपके अपने एजुकेशन लिया उसके समस्कार के उपर हो गए आपके बच्पन के दोस्त है आपके आपने जो भी कुछ पढ़ा ही किया उसके बारे मतलब जो भी कुछ है वो आपने जमा करते गए जमा करते कोई बोलेंगा मैं पिताजी हूँ कोई बोलेंगे मैं माता हूँ कोई बोलेंगा कि मैं हिंदू हूँ कोई बोलेंगा कि मैं हिसाई हूँ मतलब कोई कुछ बोलेंगा कोई बोलेंगा मैं नुकरी करता हूँ तो वो आपका सब इगो का पारट है आप जो है वो अलग है और आपकी आइडेंटिटी जो है वो अलग है इकर टोली यह बोलते हैं कि आपका जो माइंड है वो माइंड और आप आपकी आइडेंटिटी यह दुनों अलग-अलग है और यह दो अलग है जब आप यह समझ लेंगे कि यह दो अलग है कि मैं मेरा जो भी आपको तकलीब है जो भी आपको डिपरेशन है वो आपके identity के वज़ज़ से आपने जो भी कुछ जमा किया हुए है वाता औरं से तो उन्होंने बोला कि the end of suffering, the end of all suffering, मतलो आपका suffering जो है, आपकी तकलिफ जो है जब खतम हो जाती है, तो आपका enlightenment हो जाएगा, तो identity जो है, ego जो है आपको suffering देता है, और वो यह हम अलग कर सके, देख सके अपने आपको, कि मेरा ये ego है, ये मेरा mind है, और आप उसको समझ सके, तो आपके suffering जो है, खतम हो जाएगा, आपका depression जो है, वो ठीक हो जाएगा, idea number 3 जो है, वो है, being present is the way of enlightenment, और being present is the way of enlightenment, जब आपके ego से आपको अलग कर लेते हैं, तो आपको ये समझ जाता है, कि आप है कोन, आप है कोन, आपने क्यों जन्मलिया, आपका अस्तित्व जो है ये दुनिया में है काई के लिए, क्योंकि हमारा जो suffering है, वो suffering, past की चिंता है, past के बारे में निराश है, और future के बारे में चिंता उसके बज़े से है, और वो एडियम, उसके बारे में सोचते नहीं है, और right now रहते, तो भ समझे एक minute के लिए, आपके दिमाग में पूरे विचार निकाल दिये, completely, और आपका दिमाग पूरा blank कर दिये, तो फिर आपको क्या दिखेगा, कैसा experience होंगा, कुछ भी ने, क्योंकि आपको जो भी सामने आ रहा है, वो पहली बार आ रहा है, आप ऐसा जियोंगे कि जो भी दिख रहा है, वो पहली बार देख रहा है, तो आप उसको कुछ अर्फ लगाएंगे ने, कुछ जज्ज्मेंट लगाएंगे ने, कोई meaning लगाएंगे ने, कुछ भी करेंगे ने, जो भी हो रहा है, उसको देखेंगे, उसका अनुब हो लेंगे, फिर अभी मशिन से मैंने पुरा ये विचार निकाल देना, उसके बज़े क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ, कि एक minute के लिए नहीं, मैं हर पल-पल, moment to moment, ऐसी machinery मैं लगा सकता हूँ, अपने आप self-control से, कि मैं बार-बार ये जो हैने विचार ये पुरे निकाल दूँ, और सिर्फ अभी जो हो रहा है, उसक क्ना ने, व curriculum, जो भी वातरा है, कि मैंने कोई pasty नहीं, कोई अर्तित नहीं, उसके बारे में की कुछ कहा니 बनाऊंगा ने, उसको कई अर्थ से लगांगा ने, जो भी हो रहा है, उसको मैं उसका अनुभा कर लोगा, तो ऐसी machinery, जब मैं लगाँगा, मेरे में, खुद में, self से तो फिर क्या मैं कुछ भी कर सकता हूं जीवन जो भी हो रहा है उसको मैं कुछ भी देख सकता हूं किसी तरह देख सकता हूं बिना कोई judgment का बिना कोई मतलब लगाते हुए और मैं उसका अनुबवह लेके अच्छा अननिय जीवन मैं जी सकता हूं तो यह self-control मुझे मेरा आना ची वो जो thoughts है वो जो future है और जो past है उसके बार में मेरा self-control दिया आ गया तो depression का कोई कारण है नहीं कोई depressed हो गई नहीं क्यों क्यों होते दिप्रेशन होते हैं कि सोचो तिंग तिंग उसका अनुबोल हो उसका बुरा अनुबोल हो दुखी हो जा से और डिप्रेश हो जा तो जब हम अतीत के बारे में या भविश्य के बारे में वो मशिन से पूरा निकाल देंगे moment to moment, moment to moment वो मशिनरी से और वो कलाम को आ जाएगी और वो कलाम को सीखने बड़ेगी तो फिर हमको depression हो गए है नहीं तो यह मैं यहाँ पहला पार्ट जो है वो खतम कर रहा हूँ आपको second पार्ट में अभी इसके जो solutions है वो में बताऊंगा पार्ट टू में यह वीडियो के और वो solutions है आपको definitely depression के उपर आपको मात करते आएंगी वो हटाते आएंगा आपको अच्छा लगा तो जरूँ इसको like करो कभी सारे लोग होंगे जनको depression है उनको यह share करो मेरा चैनल सब्सक्राइब करो और वहाँ जो घंटी आ जाएंगी उसको भी प्रेस करो दबा ताकि मेरे वीडियो जो है वो आपको सबसे पहली बार आ जाएंगी यह मेरा वीडियो आपके whatsapp ग्रूप के ऊपर facebook के ऊपर शेयर करो और हमारा जो मकसद है mental health for everyone और वैसन मुक्त भारत सब के लिए मानसिक स्वास्तिया और सब को शक्तिशाली बनाना इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा थैंक यू बरी मच